एवरीवन, सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल ARTI jindal Ki pathshala में स्वागत है। साथियों, आज मैं आपके साथ class 2 की पाठ आ, जो हमारा आदर्श जिला संदर्शिका है उसके अकॉर्डिंग ये पाठ 5 है, लेकिन सारंगी की बुक में ममता का घर नाम का कोई पाठ नहीं है, तो ये हमारा कलरव की बुक से ही मैंने इसकी शिक्षण योजना बनाई है, तो आप कलरव से ही बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले दिनांक, क्लास, विषय और समय रखेंगे। लर्निंग आउटकम है कि बच्चे गांव के रहन सहन से परिचित हैं तथा उसके बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। बच्चों को कच्चे तथा पक्के घर के बारे में जानकारी होगी। छात्र 2 से 3 अक्षरों के सरल शब्द पढ़ लेते हैं। बच्चों को समय से अपने कार्य करने की सीख मिलेगी। प्रकरण है ममता का घर। सीखने सिखाने की सहायक सामग्री है कि चौक, डस्टर, पाठ्यपुस्तक, गांव का चित्र या दृश्य, दीक्षा ऐप। सीखने सिखाने की प्रक्रिया व गतिविधि रहेगी, इसके भी 4 कॉलम बनाएंगे। क्रम संख्या, चरण, समय और आकलन के तरीके। सबसे पहला है शिक्षण के आरंभ में समय रखा है 5 मिनट। आकलन का तरीका है पूर्व ज्ञान के आधार पर। तो शिक्षिका सामान्य प्रश्नों के माध्यम से बच्चों के पूर्व ज्ञान को देखते हुए उनसे कुछ जानकारी प्राप्त करती है। बच्चों द्वारा, बच्चों तुम्हारा घर किस गांव में है, घर किस प्रकार से बना है, गांव घर किस तरीके से बने हैं, बच्चे सुबह उठकर क्या-क्या करते हैं, घर में कौन-कौन रहता है। इन सभी प्रश्नों के साथ बच्चों को सक्रिय करते हुए ममता का घर पाठ की तरफ ध्यान केंद्रित करेंगे। अब है शिक्षण के दौरान समय रखा है 25 मिनट। आकलन का तरीका सहभागिता व अवलोकन। तो शिक्षिका पाठ्यपुस्तक में दिखाए गए दृश्यों को बच्चों को दिखाकर उनसे चित्र के बारे में उनकी राय लेती हैं। बच्चे अपनी समझ के अनुरूप दृश्य पर चर्चा करते हैं। अब शिक्षिका कहानी का सस्वर वाचन करेंगी तथा बच्चों से भी बोलने को कहेंगी। साथ ही कहानी में आए कठिन शब्दों का उच्च उच्चारण करके उनका अर्थ भी समझाएंगी। पाठ के दौरान बच्चों की दिनचर्या पर भी चर्चा की जाएगी। साथ ही दीक्षा ऐप पर वीडियो के माध्यम से समझाने का प्रयास करेंगे। गतिविधि रहेगी कि शिक्षिका बच्चों की संख्या के आधार पर समूह बनाएंगी तथा निम्न कार्य देंगी। प्रथम समूह में रखेंगे दूध देने वाले 2 पशुओं के नाम। आप यहाँ पर खुद के चित्र बना के चिपका सकती हैं, नाम लिख सकती हैं, कुछ भी कर सकते हैं। द्वितीय समूह में उजाला देने वाली 2 चीज़ों के नाम यानी प्रकाश देने वाली 2 चीज़ों के नाम लिखेंगे। तृतीय समूह रहेगा कि खेती में काम आने वाली 2 चीज़ों के नाम लिखो। शिक्षण के बाद में है कि शिक्षिका कहानी के आधार पर बच्चों से प्रश्न करेंगी। ममता का घर कहाँ है, ममता के भाई का क्या नाम है, ममता और मगन स्कूल जाने से पहले क्या-क्या करते हैं, बाबूजी खाना कब बनाते हैं। इसका समय था 10 मिनट। आकलन का तरीका प्रश्नोत्तरी। प्रदत्त कार्य गृह कार्य में कि अभ्यास प्रश्न 4-5 को घर से करके लाने को कहेंगी। अपने अपने घर का चित्र बनाकर घर के सदस्यों के नाम लिखकर लाने को कहेंगी। आगामी शिक्षण योजना के कक्षा शिक्षण के दौरान प्रस्तुत हुई समस्याओं, बच्चों के अधिगम स्तर आदि को ध्यान में रख आगामी शिक्षण योजना बनाकर तैयार की जाएगी। तो ये है हमारी आज की शिक्षण योजना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी साथियों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।